अंगं हरे पुलकभूषणमाश्रयन्ति भृंगांगनेव मुकुला भरणं तमलम् अङ्गीकृताखिल विभूतिर्पाङ्गलीला मांगल्यदास्तु मम मंगल देवताय मांगल्यदास्तु मंगल देवताय। नमस्कार, बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ स्वामी नित्यानंद। आज आप सभी के समक्ष उपस्थित हूं वृषभ राशि वालों का मासिक राशि फल लेकर के। February का माह हमारे प्यारे वृषभ राशि के जातक जातिकाओं के लिए क्या कुछ विशेष लाया है, किन किन बातों का आपको रखना है इस महीने में ख्याल, और कौन कौन सी तारीखें दे सकती हैं आपको अपार खुशियां। साथ ही साथ हम बात करेंगे आपके व्यापार के बारे में, आपके परिवार के बारे में, आपके समस्त खुशियों के संसार के बारे में, आपके दुखों के संसार के बारे में, आपके जीवन के हर एक उस पहलू पर हम बात करेंगे जिसकी आपको बहुत चिंता रहती है। साथ ही साथ आपको हम बताएंगे इस पूरे महीने का शुभ अंक और शुभ कलर। आपको हम ये भी बताएंगे कि भाग्य का मीटर आपके लिए क्या कुछ कह रहा है इस February के माह में। तो चलिए अब करते हैं बिना देर के हुए वीडियो की शुरुआत। विशेष आग्रह, यह हमारा राशिफल चंद्र कुंडली के आधार पर बनाया जाता है, जो कि आप सबके लिए पूरी पूरी मैं कोशिश करता हूं कि 90% तक मेरी भविष्यवाणियां सत्य हों। विशेष जानने के लिए अपने जन्मांक चक्र को एक बार जरूर दिखाएं। तो चलिए अब करते हैं वीडियो की शुरुआत। वृषभ राशि वालों के जीवन में इस February के माह में प्रेम जीवन में अत्यंत खुशियां प्रदान होती हुई दिखाई दे रही हैं। अगर आप वृषभ राशि के जातक थे और आपका प्रेम आपसे बहुत रूठा हुआ था या आपका प्रेमी बहुत नाराज था आपके साथ, तो आपके लिए अब बहुत बेहतर समय है। यह February का माह आपके रूठे हुए प्रेम, आपके खोए हुए प्रेम और आपके जीवन से बहुत दूर चले गए प्रेम को दिलाने में कामयाब रहेगा। जो भी जातक जातिका वृषभ राशि के प्रेम कर रहे थे या प्रेम से टूट चुके थे, उनके जुड़ने का समय अब बहुत नजदीक आ गया है। 2 February से लेकर के 24 February तक आपके प्रेम जीवन में अद्भुत सफलताएं प्रदान होती हुई दिखाई दे रही हैं। लेकिन आपको कुछ खास बातों का ध्यान रखना है। आपको इस पूरे महीने में अपने प्रेमी को अपना गोल, अपना लक्ष्य, अपना सर्वस्व मान करके कार्य को करना होगा। अन्यथा आप अगर किंचित मात्र भी अपने प्रेमी के साथ दुर्व्यवहार करेंगे तो आपके सर पे मुश्किलें नाचना आरंभ कर देंगी। इसलिए मेरी करबद्ध आग्रह है कि आप अपने प्रेमी या प्रेमिका के साथ या अपने अर्धांगिनी के साथ बिल्कुल भी ना उलझें, सुलझ करके कार्य करें। आपसी सामंजस्य अगर सुंदर होगा सब कुछ ठीक होगा। उपाय आपके लिए यही है कि इस महीने में अपने प्रेमी व प्रेमिका या पत्नी का तिरस्कार बिल्कुल ना करें, उनका सम्मान करें। और आप अगर मिलते हैं बाई फेस तो इस February के माह में एक दिन जरूर अपने प्रेमी या प्रेमिका या अर्धांगिनी को एक गुलाब का पुष्प, कुछ मीठा और कुछ दक्षिणा जरूर अर्पण करें। निश्चित ही आपके जीवन में आपको लाभ इसका प्राप्त होगा। अब बात करते हैं वृषभ राशि वालों के कैरियर क्षेत्र के बारे में। कैरियर के क्षेत्र में वृषभ राशि वालों को अद्भुत सफलता प्रदान होगी, लेकिन 3 February से लेकर के 16 February तक थोड़ा आपको सावधान रहने की जरूरत है। बाकी का समय आपके लिए बहुत बेहतर रहने वाला है। अब हम आपको बताते हैं आपके कैरियर में मिल रही असफलताओं का विशेष समाधान। आपको इस महीने किसी भी अमावस्या या पूर्णमासी के तिथि के दिन आपको सरयू या किसी भी रिवर के तट पर जाना है और अपने सर से सात बार श्रीफल घुमा करके विसर्जित कर देना है। निश्चित ही आपको सफलता प्रदान होगी, कैरियर का जीवन बेहतर होगा। अब हम बात करते हैं अपने प्रिय जातक जातिकाओं के जॉब के बारे में। जॉब के इस February के माह में बेहद सुंदर आसार दिख रहे हैं। आपको कुछ खास उपाय करना है। अगर आप गवर्नमेंट या प्राइवेट जॉब के लिए प्रयास कर रहे थे तो आपके लिए उचित समय है, लेकिन आपको थोड़ा सा ख्याल ये रखना है कि जब भी अपने जॉब से रिलेटेड आपको कोई कागजात या कोई, मैं कह सकता हूं कि फाइल लेकर के उस कार्य हेतु बाहर निकलना है तो भगवान श्री गणेश का आशीर्वाद आपको लेकर ही घर से बाहर जाना है। अगर आप ऐसा करते हैं आपके कार्य बनेंगे, सफलता आपके कदम चूमेंगी। अब हम बात करते हैं वृषभ राशि वालों के स्वास्थ्य के बारे में। स्वास्थ्य का जीवन वृषभ राशि वालों के लिए अत्यंत सुमधुर रहने वाला है। आपके स्वास्थ्य में चल रही समस्याएं अब खत्म होंगी, लेकिन असाध्य रोग से आपको 23 February तक मुक्ति मिलती हुई नहीं दिखाई दे रही है। इसके लिए अगर संभव है तो आप भगवान शिव का पूजन पठन आरंभ कर दें, निश्चित ही स्वास्थ्य में आपको लाभ मिलेगा। छोटी मोटी बीमारियां आपको 3 February से लेकर के 18 February के बीच में परेशान कर सकती हैं। अब हम बात करते हैं विद्यार्थियों के लिए। जो विद्यार्थीगण शिक्षा अध्ययन कर रहे थे या शिक्षा अध्ययन में आपका मन नहीं लग पा रहा था, इस February के माह में शिक्षा में आपका मन लगेगा और शिक्षा को लेकर के आपकी चिंताएं भी इस महीने बढ़ेंगी। आने वाले एग्जाम या आपके चल रहे एग्जाम बेहतर हो सकते हैं, लेकिन आपको अपने जीवन से आलस्य को खत्म करना होगा। अपने परिश्रम को अपना भाग्य मान करके कार्य करना होगा, निश्चित ही आपको सफलता प्रदान होगी। अब हम बात करते हैं वृषभ राशि वालों के व्यापार क्षेत्र के बारे में। व्यापारिक क्षेत्र आपका बेहतर होगा, साथ ही साथ आपको इस महीने में विशेष धन लाभ के योग बन रहे हैं। आपके जीवन में किसी महापुरुष की एंट्री से आपका व्यापारिक जीवन सुधर सकता है। अचानक से पैतृक सुख संपत्ति का लाभ या पिता के द्वारा दिए गए धन का लाभ भी आपको आपके व्यापार में मिल सकता है। अब हम बात करते हैं वृषभ राशि वालों के विदेश यात्रा के बारे में। विदेश यात्रा में आपको सक्सेस प्रदान होगी, लेकिन संघर्ष थोड़ा सा आपको इस महीने करना ही करना होगा। संघर्षों के साथ साथ आपको रिजल्ट अच्छा प्रदान होगा ही होगा। कुछ खास बातें हैं आपके लिए। जब भी आप विदेश यात्रा के मनोरथ को या विदेश यात्रा से जुड़ी हुई फाइलें या कागजात को लेकर घर से बाहर जाएं, माता पिता का आशीर्वाद लें। पत्नी को अगर आप विवाहित हैं तो खूब प्रेम और उसका प्रेम अपने साथ लेकर के जाएं। साथ ही साथ भगवान गौरी और गणेश का आशीर्वाद लेकर के जाएं। बंदहु शंभु भवानी के नंदन, आनंद कंद निकंद पतिजे, दीनन दायक रिद्धि व सिद्धि कि हे गणनायक मो पे पसीजे। भगवान गणेश की प्रार्थना आपके विदेश जाने के मनोरथों को पूर्ण कर सकती है, साथ ही साथ आपके जीवन में अनंत खुशियों को भी भर सकती है। अब हम बात करते हैं आपके कोर्ट केस, डिवोर्स केस और जमीनी विवाद के बारे में। जमीनी विवाद अगर आपका कोई चल रहा था तो 6 February से लेकर के 22 February के बीच में सुलझता हुआ नजर आ रहा है।
दुश्मन इस महीने में आप पर भारी पड़ सकता है, इसलिए आपसी समझौता बहुत सोच विचार कर करें। अपने किसी भी चल रहे केस को हल्के में ना लें, अन्यथा आपको जेल जैसी यात्राएं भी करनी पड़ सकती हैं। विशेष आपके लिए उपाय यह है कि आप बटुक भैरव बाबा की जितना हो सकता है पूजा करें। काले कुत्ते को आप रोटी व गुड़ खिलाएं और काली गौ माता के जिह्वा से अपने दोनों हथेलियों को चटाएं, निश्चित ही आपको लाभ प्रदान होगा। अब हम बताते हैं वृषभ राशि वालों का शुभ अंक और शुभ कलर। वृषभ राशि वालों का जो February का शुभ अंक है वो 3, 6 और 9 है और आपका जो शुभ कलर है वो नारंगी और गुलाबी है। ये दो कलर और ये तीन अंक आपके जीवन में अनंत खुशियां प्रदान करेंगे। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आप पर कौन-कौन सी बातें इस पूरे महीने में रिलेट कर रही हैं और आपको नेक्स्ट वीडियो हमारी किस टॉपिक पे चाहिए ये भी बताइएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, आप अपने आप में खुश रहिएगा। हमें आपकी बहुत चिंता है, हम आपके लिए 24 आवर सेवारत हैं। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। नमस्कार, जय सीताराम।